जब पहली बार मैं आया, अमित शाह साहब यहां सड़कें नहीं होती थी। गांव के भाषा में हम कहते हैं कि केवल पकडंडी होती थी, पकडंडी। आज मुंगावली से अशोकनगर से चंदेरी से गुना से बामोरी से कोलारस से पिछोर से शिवपुरी से सारी की सारी मखमल की सड़कें बन गई हैं मेरे भाई और बहनों। मुंगावली से पिपरई, पिपरई से अशोकनगर, और आने वाले समय में मुख्यमंत्री जी के आशीर्वाद से हमारी कुरवाई से मुंगावली और मुंगावली से चंदेरी के लिए नया हाईवे भी स्वीकृत हो गया है, ढाई सौ करोड़ रुपए का मेरे भाई और बहनों। और यही पिपरई में जो एक तहसील के लिए मांग रख रही रखी गई थी, आज तहसील स्वीकृत हो चुकी है पिपरई में। तीस बिस्तर का अस्पताल स्वीकृत हो चुका है। और मेरा ये क्षेत्र जो शिक्षा के लिए भूखा था, कोई कल्पना नहीं करता था कि मुंगावली में केंद्र विद्यालय खुलेगा। मुंगावली में हमने केंद्र विद्यालय खुलाकर शिक्षा के रास्ते खोल दिए। अशोकनगर में केंद्र विद्यालय, चंदेरी में केंद्र विद्यालय। और ये मैं आपको विश्वास दिलाता हूं, चुनाव आचार संहिता लगने के पहले जो चार ट्रेनों की स्टॉपेज हमने मुंगावली में दी, तिरुचपल्ली से भगत की कोठी, उदयपुर से शालीमार एक्सप्रेस, दुर्ग अजमेर एक्सप्रेस, सूरत से मुजफ्फर एक्सप्रेस, आज मुंगावली से भी देश के कोने कोने में मेरी जनता पहुंच सकती है मेरे भाई और बहनों। आज ये ऐलान करना होगा इस मंच से कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में जो विकसित भारत का सपना है, प्रधानमंत्री जी साकार करने के लिए संकल्पित हैं। जिस देश में 80 करोड़ लोगों को राशन दिया जा रहा है, जिस देश में हर व्यक्ति के सिर पर घर देने का संकल्प, जहां पैंसठ वर्षों में केवल तीन करोड़ घर बने थे, पिछले दस साल में चार करोड़ घर पूरे देश में बना दिए। जहां एक एक देश के वासी के लिए आयुष्मान कार्ड दिलवा दिया, पांच लाख का स्वास्थ्य का सुविधा हर देश के वासी के लिए, ये मोदी की गारंटी है मेरे भाई और बहनों। और मोदी की गारंटी मतलब गारंटी पूरी करने की गारंटी है मेरे भाई और बहनों।
और इसलिए कहा जाता है, यूं ही नहीं चुनते हैं मोदी जी को, वो सपने नहीं हकीकत बुनते हैं, हकीकत बुनते हैं मेरे भाई और बहनों। जहां आयुष्मान कार्ड दे दिया, वहीं महिलाओं के लिए उज्ज्वला योजना, एक एक घर में चूल्हा और गैस का सिलेंडर, और आने वाले पांच सालों में जहां गैस का सिलेंडर है वहां पाइप से गैस आपके घर में पहुंचाया जाएगा मेरे भाई और बहनों। जहां एक तरफ मोदी जी विकास के पथ पे चला चलाना चाहते हैं देश को, वहीं दूसरे तरफ ये जो घमंडिया गठबंधन खड़ा है, ये गठबंधन नहीं है, ये ठगबंधन है, ठगबंधन। अठारह महीने हमने madhya pradesh में देखा कैसे एक एक गरीब का पैसा लौटा, और आज जब हमारी डबल इंजन की सरकार आ गई तो एक एक किसान को छह हजार रुपया मोदी जी से और छह हजार रुपया MohanYadav जी से मिल रहा है मेरे भाई और बहनों। तालियों की गड़गड़ाहट से हम धन्यवाद अर्पित करें। और आज मेरे भाई और बहनों, ये ठगबंधन परिवार देखता है, प्रगति नहीं। ये ठगबंधन अपना फायदा देखता है, आपका विकास नहीं। तो आज इस मंच से मैं आपको आह्वान करना चाहता हूं कि आज इस मंच से हम संकल्प लें, एक संकल्प ले, कमल के निशान का बटन दबाकर मोदी जी के हाथों को हमें मजबूत करना होगा। और उस संकल्प के साथ मातृभूमि को प्रणाम करता हूं, सशक्तिकरण को सलाम करता हूं और विकास की पहचान लाने का संकल्प लेता हूं मेरे भाई और बहनों। अमित शाह जी के सामने हाथ उठाकर संकल्प लो, मुट्ठी बांधकर और कमल का फूल ऐसे बनाकर, सब सारे के सारे कमल का फूल बनाए, कमल का फूल बनाए। मोदी जी और अमित शाह जी का साथ, आपका विश्वास, हमारा प्रयास, और हम करेंगे गुना, शिवपुरी, मुंगावली और पिपरई का कई गुना विकास। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।